नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने jyotish Gyan के नाम से एक सीरीज चलाई है जिसमें फ्रॉम बेसिक से एडवांस तक की astrology को हम पढ़ा रहे हैं। और यदि आप उस पूरी सीरीज को देख लेते हैं तो कोई शक नहीं कि आप एक अच्छे ज्योतिष ना बन सके। खैर, आगे ज्यादा ना बढ़ते हुए पिछले कुछ वीडियो में हम लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट ग्रहों के कारकों के बारे में बात की थी कि शुक्र के कारक क्या हैं, बृहस्पति के कारक क्या हैं, गुरु के कारक क्या हैं। आज हम शनि के कारक के विषय में बात करेंगे कि शनि किन किन चीजों का कारक है। बहुत इंपॉर्टेंट है शनि किन किन चीजों का कारक है, उसको देखना भी। तो इसके लिए मैं आप सबसे पहले स्क्रीन को आपको शेयर कर देता हूं ताकि आपको शनि के कारक में बता सकूं। शनि शनि ग्रह कुंडली में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। शनि ग्रह कुंडली में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और उसका जो रोल है वो किस किस चीज के लिए वो दिखाता है, मतलब ऐसी कौन कौन सी चीजें हैं जिसके लिए आपको शनि को देखना आवश्यक है अपनी कुंडली में कि भाई अगर मैं ये चाहता हूं तो मुझे शनि को देखना जरूरी है, मेरा शनि अच्छा होना चाहिए। तो इसलिए शनि के काफी कुछ कारक हैं। शनि कर्म का कारक भी होता है, यानी हार्ड वर्क अगर हो या कर्म आलस्य हो, दुख काम करना हो तो भी शनि को देखते हैं। मतलब आदमी हार्ड वर्क है, हार्ड वर्किंग है या नहीं है। अगर हार्ड वर्किंग है तो शनि उसका अच्छा होगा तो आदमी हार्ड वर्किंग होगा, शनि कमजोर होगा उसका तो आदमी आलसी होगा। अब अच्छा और कमजोर तो मैंने आपको पहले बता ही दिया है कि अच्छा है तो इसका मतलब यह है कि अच्छे भाव में बैठा है, केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में बैठा है और अच्छे ग्रहों से ग्रस्त है। और शनि अगर कमजोर है तो सीधी सी बात है कि छह आठ बारह भाव में बैठा हुआ है और पाप ग्रहों से ग्रस्त है या सूर्य से अस्त है, तो वो चीज बहुत डिपेंड करती है। तो शनि कमजोर है तो सीधी सी बात है कि वो आलस्य देगा, और शनि अगर मजबूत है कुंडली में तो वो हार्ड वर्किंग होगा। तो आप कितने हार्ड वर्किंग हैं या कितने हार्ड वर्किंग नहीं हैं, ये सब देखना हो तो आप शनि को देखिए अपनी कुंडली में। अपनी आयु के लिए भी आपको शनि को ही देखना पड़ता है। शनि आयु का कारक भी है, कितनी आयु रहेगी, दीर्घायु रहेंगे, मध्यायु रहेंगे, अल्पायु रहेंगे, इसके लिए भी हमें आयु के लिए भी शनि को ही देखना पड़ता है। शनि दुख का कारक भी है। अगर एक शब्द में कहें या यूं कहें कि दो शब्द में कहें तो शनि दुख का कारक भी है और शनि नर्वस सिस्टम का कारक भी है। जैसे कि मैंने और ग्रहों के बारे में आपको दो शब्दों में बताया है, ऐसी शनि के लिए भी है, दुख का कारक है। यानी शनि की दशा आती है इंसान के ऊपर तो दुख तो अवश्य होता है, क्योंकि शनि कारक है दुख का। अब शनि किसी का अगर मजबूत हो जाए शनि किसी का अगर मजबूत हो जाए तो दुख ज्यादा नहीं होगा, इसके इसके अंदर विपरीत होता है। अगर शनि मजबूत हो जाए तो दुख कम होगा, तो सुख की सुख होगा, दुख की कमी होगी, दुख की हानि होगी। तो इसलिए दुख का कारक भी शनि को ही माना जाता है कुंडली में। रोग का कारक भी शनि को ही माना जाता है कि रोग होगा या नहीं होगा, ये कारक भी शनि को माना जाता है। शनि की दृष्टि अगर लगन पे हो तो जातक को रोग होने की संभावना पूरी पूरी होती है। तो रोग का कारक भी शनि को मानते हैं। कर्मचारियों का कारक भी शनि को मानते हैं, यानी जितने भी आपके अंडर में काम करने वाले नौकर चाकर हैं, कर्मचारी हैं, लेबर है, आपकी फैक्ट्री में काम करने वाले लेबर है, उन सबका कारक शनि है। अगर शनि अच्छा है तो आपका जो फैक्ट्री में लेबर है, आपके जो मातहत हैं, आपके जो अंडर में काम करने वाले लोग हैं, वो आपकी बातों को सुनेंगे, आपकी बातों को समझेंगे और आपको फॉलो करेंगे, अन्यथा आपको फॉलो नहीं करेंगे। अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर आप नहीं हो पाएंगे, आप लोगों की साइकोलॉजी को नहीं समझ पाएंगे अगर शनि आपका अच्छा नहीं है। तो शनि जो है वो मास साइकोलॉजी का भी कारक है। शनि कृषि द्वारा ये जीवन व्यापन का कारक भी है। अगर आपने देखना हो कि मेरे लिए एग्रीकल्चर बहुत अच्छा रहेगा या नहीं रहेगा, मैं एग्रीकल्चर अपना बिजनेस, एग्रीकल्चर वाला बिजनेस ले लूं अपना, या मैं उसमें ही अपना कैरियर बनाऊं, तो उसके लिए शनि को देखना बहुत आवश्यक है। अगर शनि अच्छा है तो आप एग्रीकल्चर में अपना बिजनेस बना सकते हैं। शनि तेल का कारक भी है, ऑयल का बिजनेस भी आप कर सकते हैं अगर शनि आपका अच्छा है। लोहे का कारक भी शनि है, लोहे का बिजनेस भी आप कर सकते हैं यदि शनि आपका अच्छा है। पंगुता का कारक भी शनि है। कठोर परिश्रम, ये मैंने आपको बताया, हार्ड वर्क का कारक भी शनि है। शनि आपका स्ट्रांग है तो आप बहुत हार्ड वर्किंग होंगे, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। नर्वस सिस्टम का कारक शनि है। शनि आपका मजबूत है तो आपका नर्वस सिस्टम भी मजबूत होगा, शनि कमजोर है तो आपका नर्वस सिस्टम भी कमजोर होगा। ये आप चेक कर लीजिए कि आपका नर्वस सिस्टम कैसा है और शनि ग्रह को देख लीजिए, आपको मालूम चल जाएगा। शनि आलस्य कारक भी है, वो बता दिया मैंने आपको, शनि कमजोर है तो आलस्य होगा। शनि मृत्यु का कारक भी है, जब आयु कारक है तो मृत्यु कारक भी शनि है। विदेशी भाषा का कारक भी शनि है। विदेशी भाषा कितनी जल्दी आप सीख पाएंगे या नहीं सीख पाएंगे, उसके लिए भी शनि को देखना बड़ा आवश्यक होता है। कई लोगों के कई लोगों को मन में होता है कि भाई मैं फ्रेंच सीखूं, स्पेनिश सीखूं या चाइनीज सीखूं, तो उसके लिए देखना जरूरी है कि शनि कैसा है इसका। शनि अगर ठीक है तो विदेशी भाषा को वो आराम से सीख सकते हैं। शनि अस्पताल में भर्ती का भी कारक है, रोग का कारक शनि है तो अस्पताल में भर्ती कारक भी शनि है। जोड़ों के दर्द कारक भी शनि होता है। किसी इंसान के जोड़ों में अगर दर्द रहता है तो उसका शनि को जरूर चेक कर लेना चाहिए कि शनि उसका कहीं कमजोर तो नहीं है या कहीं पीड़ित तो नहीं है, कहीं छह आठ बारह भावों में तो नहीं है, कहीं सूर्य से अस्त तो नहीं है। ये सब बातें देख लेनी चाहिए तो उससे मालूम चल जाएगा कि शनि जोड़ों के दर्द का कारक भी शनि होगा। कठोर वाणी का कारक भी शनि। शनि की दृष्टि दूसरे भाव पे हो या शनि दूसरे भाव में बैठा हो तो इंसान की वाणी कठोर हो जाती है, एब्यूसिव लैंग्वेज हो जाती है। तो शनि जो है वो कठोर वाणी का कारक भी है।
किन्नर का कारक भी शनि है। किन्नर क्यों कारक बोला गया है? बुध को और शनि को दो को बोला गया है, क्योंकि बुध और शनि दोनों नपुंसक ग्रह हैं। ग्रहों के भी लिंग होते हैं, जैसे हमने बताया आपको कि पुरुष ग्रह, स्त्री ग्रह और नपुंसक ग्रह। पुरुष ग्रह में आपको बताया हमने कि सूर्य है, पुरुष ग्रह है, गुरु है, मंगल है, ये सब पुरुष ग्रह हैं। स्त्री ग्रह में बताया आपको कि शुक्र है, चंद्र है, ये स्त्री ग्रह है। और नपुंसक ग्रह में मैंने बताया कि बुध और शनि, ये नपुंसक ग्रह कहलाते हैं। तो इसलिए किन्नर का कारक भी है। अगर शनि किसी का कमजोर है और शनि को वो मजबूत करना चाहता है तो किन्नर को दान दिया जा सकता है। किसी भी जो हिजड़े होते हैं, किन्नर होते हैं, उनको दान दे सकते हैं, उनका कारक भी शनि होता है। अधार्मिक कर्म का कारक भी शनि है कि शनि जितने भी कर्म ऐसे होते हैं जो धर्म के विरुद्ध हैं, उनका कारक भी शनि होता है। शनि बिगड़ा हुआ हो तो इंसान धर्म के विरुद्ध कार्य करता है। मिथ्या भाषण का कारक भी शनि है। शनि बिगड़ा हुआ हो तो इंसान मिथ्या भाषण देता है, जो चाहे बोलता रहता है, उसके भाषण में सच्चाई नहीं होती, उसकी बातों में सच्चाई नहीं होती। संकट का कारक भी शनि है। गरीबी का कारक भी शनि है। शनि कमजोर हो तो ऐसा इंसान थोड़ा गरीबी में जीवन यापन करता है, पैसे की कमी होती है उसके पास। शनि आजीविका कारक भी है। आपको मालूम होगा जो हमारे बारह भाव हैं कुंडली के, उन बारह भावों का अलग अलग स्थिर कारक डिफाइन किए गए हैं। जैसे प्रथम भाव का सूर्य है, द्वितीय का गुरु है, तृतीय का मंगल है, चौथे भाव का चंद्र है, पांचवें भाव का गुरु है, छठे का मंगल है, सातवें का शुक्र है, आठवें का शनि है, नौवें का गुरु है, दसवें का बुध और शनि है। क्योंकि शनि कर्म का कारक भी है, इसलिए प्रोफेशन का कारक भी शनि है। आजीविका भी शनि से ही देखते हैं कि शनि अगर अच्छा है तो प्रोफेशन उस आदमी का अच्छा रहेगा, प्रोफेशन मिलने में आसानी आसानी होगी। तो ये सब थे शनि के कारक। अब शनि जो है इसमें एक चीज और है, त्रिदोष हमने पढ़ा होगा कि वात, पित्त और कफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। जितने भी इंसान को बीमारियां होती हैं उन तीन चीजों की वजह से होती हैं, या तो वात की वजह से, या पित्त की वजह से, या कफ की वजह से। किसी चीज की बहुतायत हो, किसी भी चीज का इम्बैलेंस हो गया हो आपके शरीर में, तो उसकी उससे रोग उत्पन्न हो जाते हैं। तो शनि अगर आपका कमजोर है तो आपको वात रोग होने की संभावना बहुत होती है। गैस्ट्रिक रोग जो होते हैं, गैस्ट्रिक ट्रबल्स जो होती हैं, वो आपको होने की संभावना बहुत होती है। तो शनि जब बली हो तो सहनशीलता होती है इंसान के अंदर, आदमी आत्मविश्वास से भरपूर रहता है, उसमें अपने आप को नियंत्रित रखने की आदत होती है, कर्तव्य का पालन करता है, ईमानदारी रहती है। और जब पीड़ित हो तो गरीबी उसके साथ हो जाती है, दुर्भाग्य हो जाता है, कुछ पुराने रोग भी उसको लग जाते हैं, वृद्धावस्था हो जाती है, बहुत ज्यादा आलसी हो जाता है, दासोचित कार्य करने पड़ते हैं। तो ये सब चीजें शनि के अंदर काउंट होती है। तो आशा करते हैं कि शनि के जो कारक थे वो आपको समझ में आए होंगे। समझ में आए हों तो काइंडली लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा एक सूचना देनी है कि हमारी नया बैच बेसिक से लेकर एडवांस तक का स्टार्ट होने वाला है एस्ट्रोलॉजी का, जो सीखना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। उसके अलावा इफेक्टिव मैच मेकिंग का भी हम लोग एक बैच चला रहे हैं हर रविवार को, तो जो सीखना चाहते हैं कैसे कुंडलियों का मैच करते हैं, कैसे कुंडली मिलान करते हैं, उसके बारे में भी हम बता रहे हैं। तो जो सीखना चाहते हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।